पांच राज्यों में जल्द ही विधानसभा चुनाव होने वाले हैं। इन चुनावों में जनता किसकी चुनेगी सरकार, पार्टियां किस आधार पर मांगेंगी वोट? एबीपी न्यूज पेश करता है घोषणा पत्र।
कोरोना का खतरा भी टला नहीं है, इसलिए सब लोग मास्क पहने, ये हमारी एक मुहिम भी है। और इस मंच के सामने मौजूद तमाम लोग हालांकि कोरोना की डबल डोज लिए हुए हैं, लेकिन फिर भी हम ये अपील करते हैं कि सभी लोग मास्क जरूर पहने, क्योंकि कोरोना से बचना है। नमस्कार, मैं हूं जगविंदर पटियाल। आज घोषणा पत्र का मंच सजा है चंडीगढ़ में, दो राज्यों की राजधानी चंडीगढ़, और चंडीगढ़ में बढ़ने वाला है चुनाव का शोर, क्योंकि पंजाब में चुनाव शुरू होने की कगार पर पहुंच चुके हैं। पार्टियों ने अपनी अपनी लड़ाई की शुरुआत लगभग मंच से कर ही दी है। तो इस घोषणा पत्र में आज पंजाब का एक बड़ा नामी चेहरा, जिनको आप जानते होंगे क्रिकेटर के तौर पर, कमेंटेटर के तौर पर, या फिर कॉमेडी के किंग के तौर पर, Navjot Singh Sidhu.
ठोको ताली ठोको।
मैं जमीन से जुड़ी हुई बात करता हूं, बिल्कुल जमीन फाड़ के आवाज आ रही।
दुनिया में सबसे बड़ा रोग मेरे बारे में क्या कहेंगे लोग।
अल्लाह सच बोलता हूं।
सियासत के पिच पर सिद्धू की बैटिंग का यह सिर्फ नमूना है। जब सिद्धू माइक संभालते हैं तो उन पर फेंका गया बाउंसर कितना भी खतरनाक क्यों ना हो, वो अपने बोल के बल्ले से उसे बाउंड्री के पार पहुंचा देते हैं।
नाच मेरी बुलबुल, अरे नाच मेरी बुलबुल के पैसा मिलेगा, कहां कदरदान अंबानी अडानी जैसा मिलेगा।
सिद्धू का यही अलग अंदाज है जिसकी बदौलत राजनीति के मैदान में वो सबसे चर्चित खिलाड़ी नजर आते हैं।
ये नवजोत सिंह सिद्धू की निजी लड़ाई नहीं है, ये पंजाब के अस्तित्व की लड़ाई है, पंजाब की गैरत की लड़ाई है, पंजाब के स्वाभिमान की लड़ाई है। अलख जगाने आया है सिद्धू।
2004 में जब राजनीति में सिद्धू ने एंट्री मारी तो सबको हैरान कर दिया। पहले Bjp की टीम का हिस्सा बने और लगातार तीन बार सांसद चुने गए। 2016 में सिद्धू का Bjp से मोहभंग हो गया और 2017 में टीम Congress का हिस्सा बन गए सिद्धू।
कि सरदार मनमोहन सिंह जो आपके मौन ने कर दिया वो Bjp के शोर शराबे।
क्रिकेट के मैदान में बैटिंग के लिए जाने जाने वाले सिद्धू ने Congress में ऐसी फील्डिंग सजाई कि धुरंधर कैप्टन को ही आउट होना पड़ा। पंजाब में चुनाव है और अब कप्तानी सिद्धू के हाथ में।
गिरते हैं हजारों दरिया किसी समंदर में, पर कभी कोई समंदर किसी दरिया में नहीं।
नजर इस बात पर है कि क्या सिद्धू अपनी टीम Congress को एक बार फिर सत्ता के शिखर पर पहुंचा पाते हैं या नहीं।
इससे पहले कि सवाल जवाब का सिलसिला शुरू हो, मैं Navjot Singh Sidhu जी से आग्रह करूंगा कि वो मंच पर आएं और सबसे पहले ये बताएं कि आखिरकार पंजाब की जनता इस बार Congress को या Navjot Singh Sidhu को वोट क्यों दे।
हजूरे वाला, आज पंजाब में सबसे बड़ा मुद्दा अगर कोई है तो वो है विश्वास का, एक एजेंडे का। बेहाल पंजाब जो एक उल्टी राह पे चला, माफिया की राह पे चला, फाइनेंशियल इमरजेंसी पे की कगार पे खड़ा पंजाब, उसको उस राह से मोड़ के सीधी राह पे लाने का ये जो एजेंडा है, यही मुझे लगता है कि आम आदमी को भाता है। वो दो ही सवाल करता है कि 25-30 साल से डूबता हुआ पंजाब, बेहाल पंजाब किस तरह से खुशहाल होगा, कौन से एजेंडे से, कौन सी राह पे चल के होगा और इसे कौन करेगा। इन्हीं दो सवालों पे मुझे लगता है कि अगला चुनाव खड़ा है और यही दो निर्णय करेंगे। नीतिबद्ध, योजनाबद्ध तरीके से अगर कोई पार्टी पंजाब को यह कन्विंस कर दे कि पंजाब के ऊपर 3 लाख करोड़ का कर्जा है, करीब 2 लाख करोड़ का सॉफ्ट लोन है, ये 5-6 करोड़ लाख का करोड़ का कर्जा जो है ये आम जनता दे रही है, ये मुझे नहीं लगता कि पंजाब सरकार दे रही है जो कि पहले धारणा थी, लेकिन आज वो माफिया राज खुल चुका है, आज भेद खुल चुके हैं, पर्दाफाश हो चुका है। और सबसे बड़ी जो चुनौती है किसी भी पार्टी की वो ये है कि विश्वसनीयता वो कैसे लाएं। साध्य की प्राप्ति परिणाम मात्र है, उसके असली कारण है साधन। वो किन साधनों से पंजाब की रेजरेक्शन की बात करें, यही मुझे लगता है कि सबसे बड़ा मुद्दा है।
सिद्धू साहब, बहुत बहुत शुक्रिया। घोषणा पत्र की शुरुआत करते हैं और पहला सवाल ये रहा, सिद्धू साहब आप कह रहे हैं कि फाइनेंशियल क्रंच है, बहुत सारी दिक्कतें हैं, माफिया राज है, पौने पांच साल से ज्यादा का समय हो चुका है, आपकी सरकार है, आपका मॉडल आपकी सरकार को पसंद आया या नहीं? और दूसरा कि इस तमाम माफिया राज, गुंडा राज को खत्म करने के लिए, कर्जे को उतारने के लिए आपकी सरकार ने अब तक क्या किया?
सबसे पहली बात कि आपने कहा कि पांच साल आपका राज था, सिद्धू पांचों साल लड़ता रहा। पहली कैबिनेट से Navjot Singh Sidhu सत्ता में नहीं था, पहली कैबिनेट से वो सवाल करता था, पहली कैबिनेट से उसने शराब नीति की बात की। 300 किलोमीटर से अगर तेलंगाना रेत के एक हफ्ते के 50 करोड़ कमाता है तो पंजाब एक साल में 40 कैसे जमा कराता है? वो सवालों से लेके एंड तक पहले डेढ़ साल में इतनी ज्यादा ठनक गई कि भाई घर बिठा दिया गया। तो आप ये मत कहें कि सरकार आपकी थी, सरकार तब भी नहीं, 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 जिसने बिठाया वो घर बैठा है आज, जिसने बिठाया वो घर बैठा है।
किसने बिठाया सिद्धू साहब, किसने बिठाया? ये भी साथ साथ बताते रहिए। आपने उनको बिठा दिया,
जिस मुख्यमंत्री ने, जिस मुख्यमंत्री ने दरवाजे बंद किए उसके लिए दरवाजे बंद को, क्योंकि वो मुख्यमंत्री था ही नहीं हमारा।
आपने उनको बिठा दिया।
हमारे 78 एमएलए थे, लेकिन हमारा मुख्यमंत्री Bjp के हाथों में रबड़ का गुड्डा था। ठोको ताड़ी इस बात पे था कि नहीं? देखो, ये देखो पंजाब के लोग, वो पंजाब को नहीं जिताता, वो पंजाब के लिए नहीं था, वो अपने परिवार को बचाने के लिए मुख्यमंत्री बना रहना चाहते थे। आज भी वो लोगों को हराना चाहता है, सिद्धू पंजाब को जिताना चाहता है। बात खत्म।
लेकिन सिद्धू साहब, लगातार ये Congress में हो क्या रहा है? आप ये जानते हैं कि कैप्टन साहब आपको हराना चाहते हैं, आप जिताना चाहते हैं, लेकिन बावजूद उसके आपके जो खास मोहरे हैं, आपके जो खास एमएलए हैं, वो लगातार Bjp की तरफ जा रहे हैं। आखिरकार Congress में ये हो क्या रहा है? और मंत्री यहां तक कहने लगे हैं कि सिद्धू साहब को अपने अलावा सब चोर नजर आते हैं।
नहीं, इतना ये, ये, ये इतना Bjp के साथ प्रेम कैसे होने लग गया भाई? ये कैसे होने लग गया? Bjp ने एक ऑफिस खोला है जलंधर में और उन्होंने एक मैसेज भेजा है आम बंदे जिनके घर में ईडी का पहले से ही नोट जा चुका है, उन्होंने कहा भैया या तो आ जाओ हमारे ऑफिस जलंधर, नहीं तो कर देंगे अंदर। ये बात सही है, ये ईडी की भाषा, ये जितनी बड़ी-बड़ी संस्थाएं हैं उनको नचाने की भाषा ये Bjp की तरफ से ही है।
एक बात बताइए, टोक रहा हूं आपको, आपने कहा कि ईडी का डर दिखाकर उनको ले जाया जा रहा है, आपके नेताओं ने क्या भ्रष्टाचार किया जो उनको ईडी से डर लग रहा है?
जी भैया मेरी बात सुनो, यहां आप और मैं तो है ही नहीं, यहां तो 75-25 है। क्यों बोलो भाई, 75-25 है कि नहीं है?
सर आप प्रधान हैं, आप पंजाब Congress के प्रधान हैं,
यहां तो 75 नहीं जी, नहीं नहीं, मैं पंजाब का Congress का प्रधान था।
आपके एमएलए क्यों डर रहे हैं ईडी से?
मेरी एक बात, मैं ना तो डरा हूं, अगर, अगर Navjot Singh Sidhu डरता तो इसी Bjp, Bjp की 6 साल की राज्यसभा ऐसे हवा में ना उछालता।
एमएलए
नंबर एक। नंबर दो, क्यों छोड़ी?
क्यों छोड़ी? इसलिए छोड़ी कि ये लोग मुझे इन्हीं तस्करों का, जिनके खिलाफ आज पर्चे कटे हैं और वो भी छह साल बाद, इन्हीं तस्करों से, इन्हीं चोरों से, इन्हीं डकैतों से सांझ रखने की बात करते थे और ये कहते थे कि आप इनकी कैंपेन कर दो तो ठीक है। फिर राज्यसभा इसलिए दी गई कि सिद्धू तुम पंजाब में नहीं आओगे, तुम या तो इनकी कैंपेन करोगे नहीं तो तुम पंजाब से परे हो जाओगे। अगर मैं अगर मैं किसी तगड़े नेता को कहूं कि आप गुजरात में नहीं जाओगे तो क्या वो बर्दाश्त कर पाएगा?
नाम भी ले दीजिए उनका सर।
क्यों नाम लूं? ये जो पब्लिक है ये सब जानती है, कोई रोटी को चोची थोड़ा ना कहता है भाई, सब जानते हैं। तो सवाल यह है कि मैं अपनी जड़ के साथ जुड़ना चाहता था, चाहे Congress हो चाहे Bjp हो।
सत श्री अकाल सिद्धू जी।
Copy to all sir.
Sidhu ji, आप क्या कह रहे हैं कि आपकी सरकार रही, आप सरकार में मंत्री रहे और आप काम कुछ भी नहीं करवा पाए।
वाह जी वाह।
दरअसल में सिद्धू जी, आप में और सनी देओल में एक तरीके से समानता है। आप बता सकते हैं क्या है कि आप दोनों के खिलाफ पोस्टर छपे गुमशुदा दी तलाश, और अभी से नहीं छपे, 2009 में छपे, आपको याद होगा जब आप, अ, सांसद थे। मेरे पास पूरी सूची है। आप अगस्त 13 में छपे, 19 जुलाई में छपे और इस साल भी छपे। इस साल इसलिए छपे कि जब एक्सीडेंट हुआ ट्रेन का, उसमें आपने कहा बेसहारा लोगों को मैं सहारा दूंगा और आप गायब हो गए। एक बहुत प्रतिष्ठित एनजीओ ने आपके खिलाफ पोस्टर छापे। मैं आपसे ये कह रहा हूं कि आप वादे बड़े करते हैं, दावे बड़े करते हैं, तालियां लगातार ठुकवाते हैं, पर जब काम करने का मौका आता है तो या तो आप बहाने बनाते हैं या गायब हो जाते हैं। कोविड हुआ, इंतजार करते लोग, आप कहीं नहीं दिखाई दिए, कॉन्स्टिट्यूएंसी आप पहुंचे ही नहीं। ये आपके खिलाफ शिकायत है, पोस्टर हैं, आप मिसिंग हैं, पार्ट टाइम पॉलिटिशियन हैं, ताली वाली बजवाते हैं, उससे आप इतनी, इससे इस हद से आगे कहाँ निकलते हैं, मैं आपसे पूछ रहा हूँ।
देखो जी, झूठ बोले कौआ काटे। सनी देओल साहब पहला इलेक्शन लड़ते हैं और आज तक वो वापस नहीं आए। धर्म पाजी एक इलेक्शन लड़ते हैं, आज तक वो भी वापस नहीं आए। और Navjot Singh Sidhu पंजाब में छह इलेक्शन लड़ते हैं और छह के छह जीतते हैं, एक ही जगह पे अमृतसर में ही जीतते हैं। तो आपको फर्क नहीं लगता? कौन सा ऐसा सेलिब्रिटी है देवांग साहब, वो उस पोस्टर छपे नहीं, वो छपवाए गए। नंबर एक। नंबर दो, कौन सा ऐसा सेलिब्रिटी है जनाब जो पांच इलेक्शन लगातार एक ही जगह से जीता हो? पहली इलेक्शन जीतता है वो सेलिब्रिटी, दूसरी इलेक्शन जीतता है उसका काम, तीसरी इलेक्शन जीतता है विश्वास, और चौथी इलेक्शन जीतता है देवांग साहब उसका किरदार, उसकी विश्वसनीयता। और Navjot Singh Sidhu पांच इलेक्शन जीता है। और आप जो मर्जी बोलते रहिए, दिल्ली में बैठ के आप तय नहीं करेंगे।
अगर Navjot Singh Sidhu के ऊपर यही इल्जाम जो आप लगा रहे हो ये लगते तो Navjot Singh Sidhu आज Congress का प्रधान ना होता, चार बार का एमपी ना होता, दो बार का एमएलए ना होता।
अक्टूबर 2018 में ट्रेन दुर्घटना हुई, आपने कहा जो लोग बेसहारा होंगे मैं उनकी मदद करूंगा, आप वहां नहीं दिखाई दिए, उन लोगों ने पोस्टर लगाए आपके खिलाफ, और, और बाबा दीप सिंह सेवा समिति ने पोस्टर लगाए।
आज भी, आज भी मैं कह रहा हूं उसके बाद, उसके बाद एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, उसके बाद, उसके बाद लोकसभा का इलेक्शन हुआ। उस लोकसभा के इलेक्शन में Navjot Singh Sidhu की कॉन्स्टिट्यूएंसी अठारह हजार से जीती, अठारह हजार से।
सिद्धू साहब अगला सवाल ले लेते हैं।
अगला सवाल,
अगला सवाल यह है कि Congress पंजाब का ये चुनाव यूनाइटेड फेस पर लड़ना चाहती है, क्या आपको ये प्रपोजल मंजूर है? और अगर ये मंजूर नहीं है तो आप क्या चाहते हैं?
मुझे, मुझे हर प्रपोजल मंजूर है। मैंने एक, अ, वचन दिया है राहुल जी को और प्रियंका जी को, क्योंकि मैं मानता हूं और मैं जानता हूं कि उनमें एक खानदानियत है, और वो वचन सीधा एक साफ है कि मैं अंत तक, आखिरी श्वास तक देश को अगर संवारना है तो आपकी लीडरशिप में लड़ता रहूंगा, नंबर एक। नंबर दो, इसलिए मेरी कोई शर्त, मेरी कोई कंडीशन, उसका कोई सवाल ही नहीं है। अब आ गया नंबर दो पे चीज। नंबर दो की चीज जो है वो सबसे ज्यादा अहमियत रखती है। Navjot Singh Sidhu तीन ऐसी सरकारों का भागीदार था जिसमें मुख्यमंत्री या बादल था या कैप्टन अमरिंदर सिंह था। इलेक्शन के टाइम सिद्धू आगे, दो सौ सत्तर रैली सिद्धू आगे। जब इलेक्शन खत्म हुआ तो भाई सिद्धू शोपीस, वही माफिया, वही शराब की पोंटी चड्डा के साथ सांठगांठ, वही केबल माफिया, वही तीस चालीस हजार करोड़ रुपया स्टेट का जो है वो निजी।
किसकी, किसकी सांठगांठ? सिद्धू साहब किसकी सांठगांठ थी? बोलते जाइए, किसकी सांठगांठ थी?
कैप्टन अमरिंदर सिंह की, प्रकाश सिंह, प्रकाश सिंह बादल की।
आप भी उन, आप भी उनके, आप, आप भी उनके साथ रहे हैं मंत्रिमंडल में,
भैया मैं, भैया मैं उनके साथ कभी भी नहीं रहा।
मंत्रिमंडल में।
मैं कह रहा हूं मंत्रिमंडल से आने से पहले भी मैं कहता था Natha Singh and Prem Singh one and the same thing.
Sidhu साहब सीधा सीधा सा जवाब दे दीजिए कि जो ये Congress की चुनाव में बारात सजने वाली है, इसमें दूल्हे का चेहरा चाहिए या दूल्हा कौन है चाहिए या बिना दूल्हे के जाएंगे?
ये मेरा डायलॉग मार रहे हो आप? आ, हमारा देखो ये गलत बात है। देखो आप मेरे दोस्त हो, लेकिन ये पिछली बार मैं केजरीवाल को पूछा करता था, क्योंकि केजरीवाल ने दोहरा मापदंड अपनाया।
आज हम आपको पूछ रहे हैं।
जब चलो पूछेंगे मैं जवाब दूंगा। आज Congress अगर इस चीज के ऊपर खड़ी है और वो चाहती है कि छह सात सूबों में वो कलेक्टिव लीडरशिप के ऊपर लड़े तो लड़े, मुझे उसके कोई दिक्कत नहीं। लेकिन पंजाब के लोगों को दुचित्ती है। फैसला अब किसी एमएलए नहीं करना। एक बात याद रखिएगा, पांच साल पहले बने थे वो एमएलए, पांच साल पहले बने थे वो एमएलए। ना तो फैसला किसी एमएलए ने करना है, ना किसी पार्टी ने करना है। फैसला आप भूलते हो, फैसला पंजाब के लोग करेंगे कि उनको कौन धरती पुत्र चाहिए। इस बार ये धरती अपना वारिस खुद चुनेगी। Navjot Singh Sidhu को अगर औहदों का लालच होता तो नवजोत सिंह सिद्धू छह इस्तीफे नहीं देता।
सिद्धू साहब नमस्कार, मैं ये जानना चाह रहा हूँ कि आप जिस चीफ मिनिस्टर को उंगली पकड़ कर लाए हैं अभी, चन्नी साहब, नहीं नहीं, आप, आपकी जी, आप, आपकी तस्वीर
मैं नहीं लाया, ये, ये एक धारणा गलत है, ये धारणा गलत है साहब। Navjot Singh Sidhu ने चन्नी को मुख्यमंत्री नहीं बनाया, राहुल गांधी ने उन्हें मुख्यमंत्री बनाया।
तो राहुल गांधी ने ऐसे कैसे आदमी को मुख्यमंत्री बना दिया जो अभी आपको लगता कि सक्षम नहीं है? अगर सक्षम है तो फिर दूसरे, दूसरे दूल्हे की जरूरत क्यों है?
देखिए ये, ये आप तय नहीं, ऐसी देखो एक बात आप बड़ी ध्यान से समझ लीजिए, हाईकमांड है तभी पार्टी चल रही है। सरदार प्रताप सिंह कैरों को पंडित जी ने एक बार धक्का दे दिया था, उन्हें, उन्हें यह कहा था, यार ये मेरे फादर ने मुझे बताई, उन्हें यह कहा गया था कि भाई किसी वर्कर के घर में खाना रखो। उन्होंने वर्कर के घर में खाना नहीं रखा, किसी डेप्यूटी कमिश्नर के रख दिया। तो पंडित जवाहरलाल नेहरू आग बबूला हो गए, तो उनको, उनको क्या था डेप्यूटी कमिश्नर का। तो जब वो बाहर निकले तो सरदार प्रताप सिंह कैरों चीफ मिनिस्टर थे, उन्होंने कहा पंडित जी सब ठीक सी, तो हल्का सा यूँ धक्का मार के वो आग बबूला एम्बेसडर में बैठ, पगड़ी हिल गई। तो मेरे फादर ने कहा सर ए देखो सर ए की कर देता। तो उन्होंने मेरे फादर को कहा था कि गल सुन सरदारा, जे मैं इस एक बंदे दी सुनदा, अगर मैं इस एक की सुनता हूँ तो करोड़ों को सुनाता हूँ, अगर मैं इस एक की ना सुनूं तो मेरी कोई ना सुने। इसलिए Congress में हमारे बॉस सोनिया जी, प्रियंका जी और राहुल गांधी हैं, जो निर्णय वो लेते हैं हम उन्हें पहले ही एम्पावर कर देते हैं। और अगर उन्होंने ये निर्णय लिया कि चरणजीत चन्नी है मुख्यमंत्री, तो भाई इतिहास भी तो रचा। बहत्तर सालों में Congress में पहली बार हुआ कि एक दलित मुख्यमंत्री हमारा पंजाब का बना, ये पहले तो नहीं बना था।
अ, सिद्धू साहब, मेरे दो जुड़े हुए सवाल हैं। एक तो ये कि यदि Congress इस इलेक्शन में बिना कोई चीफ मिनिस्टर फेस प्रोजेक्ट किए हुए इलेक्शन लड़ती है तो आपको कोई आपत्ति नहीं है, आप क्या इसमें आप थोड़ा क्लैरिटी ला सकते हैं?
अगला दूसरा
दूसरा ये है कि जो पंजाब में अभी, अ, इलेक्शन दृश्य बन रहा है, ये मल्टी कॉर्नर्ड कंटेस्ट का एक माहौल बन रहा है। आप इन सभी पार्टी में से जो आपके प्रतिद्वंदी हैं उनमें आप किसको अपना मेन चैलेंजर या मेन प्रतिद्वंदी मानते हैं?
देखिए सर, मैं ये मानता हूँ कि Congress को पंजाब में कोई नहीं हरा सकता, Congress खुद को हरा सकती है। यद्यपि हम इकट्ठे रहे, यद्यपि हम एक अच्छा एजेंडा लेके, ये जो भरोसे योग्यता टूटी हुई है किरदार पे, नैतिकता पे, मॉरल अथॉरिटी पे और एक रोड मैप पे इलेक्शन लड़े तो हम जीत सकते हैं। पिछली बार क्या था कि एक हजार पन्नों का हमारा मैनिफेस्टो था, ना वो पढ़ने लायक था, ना वो पूरा हुआ, उस पे इतने झूठ पे झूठ, झूठ पे झूठ, झूठ पे झूठ थे। लेकिन अगर आज हमने एक नया पंजाब, एक नई सोच और एक नई कहानी ना लिखी तो मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं हमारी चूक होगी। आपका पहला पार्ट, जो क्वेश्चन का पहला पार्ट, उसमें सबसे अहम चीज यह है कि अगर कोई एजेंडा आएगा, अगर कोई मैनिफेस्टो आएगा, तो कौन वो किरदार वाला बंदा है जो उसको लागू कर सके? क्योंकि good intentions die unless they are executed. भाई उसको लागू कौन करेगा? जो आदमी रात को ठेकेदारी करता हो शराब की, दस पैग पीता हो, टल्ली होता हो, सवेरे स्टेज पे आके खड़ा होके कह सकता है दारू पीना हानिकारक है, कह सकता है? उसके पास वो नैतिकता है। जो आदमी पहाड़ खा गया हो रेत के और पता हो लोगों को कि कौन खा गया हो, वो कह सकता है कि सैंड माइनिंग नहीं होगी? पिछले पांच सालों में जो कैप्टन अमरिंदर सिंह ने और उससे पहले जो बादलों ने किया, बाबा नानक ने तेरा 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 तोला और सुखबीर बादल ने मेरा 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 तोला। मेरी बसें, मेरे होटल, पंजाब के दुखों पे सुख विलास, ठीक है कि नहीं? मैं नहीं पूछता, मैं नहीं कुछ कहता, आप पंजाब से ही पूछिए कि क्या वो जानना चाहेंगे कि भाई उनको इस दलदल से कौन निकालेगा। देखिए, मैं ये कहता हूं कि पहले दिन से, जब मैं पिछली बार भी आया था तो मैं आना नहीं चाहता था। पचास साठ बार प्रशांत किशोर मेरे पास आए, उन्होंने कहा सरकार नहीं बनती साहब, आठ से दस परसेंट स्विंग करेगा अगर आप आते हो। मैंने कहा यार मैं इस सिस्टम से ही इतना परेशान हूं। तो फिर मुझे प्रियंका जी ने कहा कि सिस्टम को बदलना है तो सिस्टम में जाना होगा। तो उसके बाद हमारी सरकार बनी। तो फिर बहुत कुछ कहा गया था कि तुम्हें ये मिलेगा वो मिलेगा, कुछ नहीं, ना ही मैंने कोई शिकायत की। और वो आदमी जो मुझे घर बिठाता था वो आज खुद घर बैठा है और वो खुद आज हताश है।
सिद्धू साहब, एक बात बताइए, आपने प्रियंका जी का जिक्र किया तो सवाल इसी से जुड़ा हुआ है। Congress ने आप पे, खासकर प्रियंका जी ने जरूरत से ज्यादा भरोसा किया। कैप्टन को हटाने के लिए आपको अध्यक्ष के तौर पर पहले वो पंजाब Congress में लेके आई, लेकिन आपने अचानक इस्तीफा दिया तो उनके लिए 440 वोल्ट के झटके से कम नहीं था, किसी को कानों कान खबर नहीं थी। आखिर ऐसा क्या हुआ कि आपको लगा कि चीजें बिना इस्तीफा दिए हल ही नहीं हो सकती हैं?
पहली बात आपकी ये गलत है कि प्रियंका जी ने मुझे बुला के वहां बदल दिया, बिल्कुल गलत। वहां 117 एमएलए गए, हारे जीते, सबने जाके वहां ये बोला कि कैप्टन को अगर आप रखोगे तो हम इलेक्शन नहीं जीत रहे। तो इसलिए वहां पे एमएलए ने जाके चीफ मिनिस्टर बदला। अगर चीफ मिनिस्टर भी बदला गया तो सीएलपी हुई। इसमें ना प्रियंका जी ने कुछ किया, ना राहुल जी ने कुछ किया। एक लेजिस्लेटिव सिस्टम है, उसी को ताकत दी और उसी से चीफ मिनिस्टर की ताकत ली। इसलिए वो बिल्कुल गलत बात है कि उन्होंने कुछ कहा। दूसरी बात, मेरा इस्तीफा मेरा इस्तीफा किस लिए था? निजी फायदे के लिए था या उस डीजीपी को हटाने के लिए जिसने बादल को क्लीन चिट दी, जिसने उस एडवोकेट जनरल को, जिसने सुमेध सैनी जो करी थी बहबल कलां की, उसको ब्लैंकेट बेल दिलवाई। ये दोनों अफसर बदले और ठां करके एफआईआर हुई। हुई कि नहीं हुई?
सिद्धू जी नमस्कार। आ, मेरा दो सवाल है।
नमस्कार मैम जी।
पहला सवाल ये है कि आपने अभी कहा कि Congress को अगर कोई हरा सकता है तो Congress ही हरा सकती है, तो मेरा ये सवाल है कि इस हार का कैप्टन कौन होगा अगर Congress को Congress हराती है तो? तो उसी में उसी में मैं ऐड कर रही हूँ, आपने ये भी कहा कि अगर रोड मैप के साथ पार्टी आगे बढ़े तो जीत सकती है, तो क्या कोई पार्टी का रोड मैप नहीं है अभी तक चुनाव का?
ये पार्टी का ही रोड मैप आएगा मैडम। Navjot Singh Sidhu प्रधान है और प्रधान होके वो Congress की ही बात कर रहा है, पहली बात ये। दूसरी बात, आपने कहा Congress ही Congress को हरा सकती है, उसका मतलब ये नहीं, आपने सवाल पूछा ना, मैंने मैं उसका दोबारा बखान करता हूं। देखिए, स्ट्रक्चरली सत्तर साल पुरानी पार्टी है पंजाब। पंजाब में वर्कर बेस इतना तगड़ा है पार्टी का कि आप उसको सोच भी नहीं सकते। वो वर्कर कभी हताश होता ही नहीं। लेकिन जब आप एमएलएज के बेटों को ही सारा कुछ देने लग जाएं, जब आप उनको ही चेयरमैनियां देने लग जाएं, तो एक खतरनाक परिस्थिति पैदा होती है। वो खतरनाक परिस्थिति है कि वर्कर हताश हो जाता है और घर बैठ जाता है। देखिए, पिछले पांच साल में वर्करों में एक धारणा थी, आप पटियाल साहब से पूछ सकते हैं कि हमारे जो डीएसपी हैं, हमारे जो एसएसपी हैं, हमारी जो पुलिस है, वो Akali Dal के लोगों की ज्यादा सुनती है और हमारी नहीं सुनती। आप उनसे कंफर्म कीजिए। तो वो क्या था? वो ये था कि दो परिवारों की सांठगांठ की वजह से, उनकी कल्यूजन की वजह से, उनके बिजनेस इंटरेस्ट इकट्ठे होने की वजह से, उनकी तिजारत और उनके व्यापार होने की वजह से वो कार्यकर्ता बुरी तरह से दबता था। उसने दस साल पहले डंडे खाए और फिर अपनी सरकार में वो जलील हुआ। इसलिए मैं कहता हूं कि अगर Congress में कोई आदमी इस परिवार के मुक्त हो जाए, क्योंकि ये परिवार इतना गहरा अंदर ही अंदर से, अंदर ही अंदर से इनके बिजनेस इंटरेस्ट पचहत्तर पच्चीस जो मैं कहता हूं वो इतने ज्यादा हैं, चाहे वो रेत माइनिंग हो, चाहे वो हो, मशीनें बदलती हैं, बस बंदे ठेकेदार वही के वही रहते हैं। इसलिए मैं कहता हूं कि भाई अगर Congress बदलाव लाए, नई सोच लाए, नया इनकलाब लाए और पाँच सौ, पाँच सौ वायदों का मैनिफेस्टो नहीं, पंद्रह दस पंद्रह पांच, जैसे इंदिरा जी ने पहले किया था कि फाइव पॉइंट प्रोग्राम या कुछ ऐसा, और लीगलाइज करने की बजाय एक ऐसे किरदार और विश्वास के पात्र के थ्रू उसको नीचे लाए। We are a democratic party madam, हम लोग डिस्कस करेंगे। ये जो घोषणा पत्र है, ये घोषणा पत्र मैनिफेस्टो कमेटी के बीच में होता है। मैनिफेस्टो कमेटी तो अभी बनी भी नहीं है, तो मैनिफेस्टो कमेटी जब बनेगी तो हम लोग सलाह करेंगे जो सहमति से जो सहमति से पंजाब के हक में होगा, पक्ष में होगा, उसे हम जमीन पे उतारेंगे। इसलिए मैं कहता हूं कि we are never defeated, we defeat ourselves, we are never deceived, we deceive ourselves. ये मेरे लिए नहीं, हर पार्टी के लिए है। संगठित हुई ताकत जीत का कारण बनती है मैडम, और विभाजित हुई ताकत पतन का कारण बनती है।
असीम बस्सी।
सर गुड आफ्टरनून। सर, जैसे कैंपेन पीक कर रहा है पंजाब में, आप भी रैलीज कर रहे हैं और कई जगह पे मैंने देखा है कि आप कैंडिडेचर काइंड ऑफ अनाउंस कर रहे हैं, और कितना डिमोरलाइजिंग है कि वो कैंडिडेट छोड़ के जा रहे हैं, जैसे फतेह सिंह बाजवा छोड़ गए, बलविंदर लाडी छोड़ गए, काडर के लिए कितना डिमोरलाइजिंग है ये बिफोर द इलेक्शंस?
देखिए, आप बड़े ध्यान से पहले समझ लीजिए, जिनको लगता है मुझे टिकट नहीं मिलेगी वो छोड़ के चले जाते हैं, जिनको लगता है कि टिकट मिलेगी तीन तीन होता है। इसीलिए Congress अपना बेस लेट अनाउंस करती है, फिर वो आजाद खड़े किए जाते हैं। ये सब स्ट्रेटजी है, this is part of strategy. खत्म खत्म,
राकेश जी सवाल पूछ रहे हैं।
सिद्धू जी, अभी भाजपा के प्रति आपकी बहुत सारी नाराजगी सामने आई और जायज भी होगी। भाजपा के प्रति आपकी बहुत सारी नाराजगी सामने आई, जायज भी होगी, लेकिन क्या कभी-कभी मन ऐसा नहीं कचोटता होगा कि आज यदि आज भाजपा में होते तो मुख्यमंत्री का चेहरा होते?
बिल्कुल भी नहीं। वो तो बना रहे थे साहब, लेकिन वो कह रहे थे कि आप सुखबीर बादल, विक्रम मजीठिया और प्रकाश सिंह बादल की अर्दल कीजिए, आप इनके साथ खड़े रहिए, हम इस बार साठ सीटें लड़ेंगे। मैंने कहा साहब इनसे अलग होइए, मैं उम्र भर आपके साथ हूं। मेरी उनके क्या साथ क्या नाराजगी थी? अमित शाह साहब ने ड्रग्स के ऊपर एक रैली रखी पंजाब में, मुझे बुलाया गया, उसी दिन वो कैंसिल हो गई। चलो जी वापस चले गए। सात दिन बाद फिर ड्रग्स के ऊपर, और तब ड्रग्स का सबसे बड़ा मुद्दा था। केजरीवाल यहां आया था, ड्रग्स के ऊपर ची चा ची चा करता था। बाद में उसी केजरीवाल ने लेट के विक्रम मजीठिया से माफी मांगी। बोलो मांगी कि नहीं मांगी? ठोको फिर। हैं, वही मुद्दा था। मुझे दूसरी बार बुलाया गया, दूसरी बार फिर रैली रद्द हुई और मुझे बताया गया कि एक बहुत बड़े लीडर ने वो रैली रद्द करवा दी है। हमारा एक मुंह और दो आंखों का रिश्ता है। जब तीसरी बार वो रैली रखी गई और मैं दिल्ली गया तो हजूरे वाला वो तीसरी बार कैप्टन और बादल ने मिलकर अमृतसर में ड्रग्स के खिलाफ रैली कर दी। वो छिन गया मुद्दा। फिर जब राज्यसभा दी, मैंने कहा जी मुझे नहीं चाहिए राज्यसभा। अगर ये राज्यसभा आप देखना, निकालो रिकॉर्ड निकालो, राज्यसभा जिस दिन सिद्धू ने ज्वाइन की उसने कहा ये राज्यसभा अगर मुझे पंजाब की तरफ ले जाती है तो मेरे लिए पुण्य स्थली है, मेरे लिए पूजा का स्थान है, लेकिन अगर ये मुझे पंजाब से दूर करेगी तो इसका होना ना होना एक, एक मिनट में कोई फर्क नहीं पड़ेगा, इसका होना ना होना एक बराबर है। तो फिर भाई जब किसी बड़े लीडर ने बुला के मुझे कहा सिद्धू साहब अगर बादल की कैंपेन नहीं करनी तो पंजाब से दूर रहो, तो सिद्धू ने Bjp को नहीं, सिद्धू ने पंजाब को चुना, पंजाब के हित को चुना और छह साल की राज्यसभा फेंक के मारी।
जगतार भुल्लर।
सर वो एक पत्रकार का फर्ज था। अ, सवाल सर मेरा ये आपसे कि मुझे भी जितनी आपकी सियासी कैरियर है उतने साल मेरे भी हो गए। मैंने पहली दफ़ा देख, देखा है पंजाब में कि एक चीफ मिनिस्टर पार्टी का और उसी पार्टी का प्रेसिडेंट किसी मंच पे अभी तक दिखाई नहीं दिए एक साथ। कल आपकी सरकार का सैकड़ा हो चुका था और सरकार ने सैकड़े फैसले गिनाए उनके विद नोटिफिकेशन। तो एज ए पार्टी प्रेसिडेंट आप चन्नी सरकार के सौ दिन की सरकार को कैसे देखते हैं?
सबसे पहली बात, जिस दिन चन्नी मुख्यमंत्री बना मेरे साथ अमृतसर में था, उसके बाद करीब करीब पांच छह रैलीज में हम इकट्ठे थे। जो अमृतसर में भी स्पोर्ट्स एकेडमी की रैली हुई उसमें भी मैं और चन्नी इकट्ठे थे। तो जरूरी तो नहीं कि एक ही मंच के ऊपर दोनों हो, ये भी तो हो सकता है कि 117 सीटें हैं, हम बांट के कार्यभार को रैलीज कर रहे हो, ये भी हो सकता है कि ये रणनीति हो। चन्नी सरकार के 100 दिन जैसे काली अंधेरी रात के बाद सूर्य उगता है, उस सूर्य के समान है। बात
बहुत बहुत शुक्रिया सिद्धू साहब, आपने तमाम सवालों के जवाब बेहद ऊंचे तापमान में बड़ी सफाई से दिए। आपका बहुत बहुत शुक्रिया आने के लिए। आज घोषणा पत्र में बस इतना ही और अगले घोषणा पत्र में होगा कोई नया चेहरा।
बहुत बहुत धन्यवाद।
आप देखते रहिए एबीपी न्यूज, आपको रखे आगे।
एबीपी न्यूज आपको रखे आगे।